हेलो एवरीवन, मेरा नाम है प्राची और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Sarkari अध्यापक पर। तो कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने एग्ज़ाम की तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे, क्योंकि एग्ज़ाम अब आपका बहुत पास आ चुका है। CTET के एग्ज़ाम की मैं बात कर रही हूँ जो कि आपका 20 अगस्त को शेड्यूल्ड है। तो इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए जैसे कि हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं PREVIOUS YEAR QUESTION PAPER, जिनमें हमने स्टार्ट किया था मैथ्स पेडागॉजी से, उसके बाद हमने CDP की पेडागॉजी डिस्कस की है पेपर वन की, और उसके बाद हमने EVS पेडागॉजी डिस्कस की पेपर वन की, और एक CDP पेडागॉजी और, अ, कंप्लीट क्वेश्चन जो हमने पेपर टू के भी डिस्कस करे थे 2018 वाला जो पेपर था। आज हम डिस्कस करेंगे दिसंबर 2019 में जो पेपर टू हुआ था मैथ एंड साइंस वाला, दो होते हैं ना पेपर टू में, एक मैथ साइंस वाला पेपर होता है और एक होता है सोशल साइंस वाला पेपर। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पेपर टू की CDP के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे आज के सेशन में, पेडागॉजी को और आगे फिर उसके कंटेंट के सवालों को। तो अगर अभी आप, अभी तक आपने PREVIOUS YEAR QUESTIONS का सेशंस नहीं देखा है तो ज़रूर चैनल पर जाकर देख लीजिए अगर आप CTET की तैयारी कर रहे हैं तो, बिकॉज बहुत अच्छा एनालिसिस आपको मिल जाता है कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उसी तरह के क्वेश्चंस रिपीट भी एग्जाम में होते हैं। ठीक है, तो आप ये सब देख लेना। बाकी आज हम CTET 2019 का पेपर टू डिस्कस कर रहे हैं। सेट ये ई वाला है मेरे पास जो है, और मैथ एंड साइंस वाला ये पेपर था जिसको हम डिस्कस करेंगे। जो जल्दी से आप रेडी हो जाइए आज के सेशन के लिए, बहुत अच्छे से समझेंगे पूरे पेडागॉजी के 15 क्वेश्चंस को, और फिर नेक्स्ट सेशन में हम डिस्कस करेंगे CDP के ही कंटेंट वाले सवाल। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना जिससे कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो स्टार्ट करते हैं फ्रॉम वेरी फर्स्ट क्वेश्चन, और हिंदी इंग्लिश दोनों में आपके सामने क्वेश्चन रहेगा, आपको पढ़ लेना है जिसमें आप कंफर्टेबल हैं। पहला क्वेश्चन आपसे कहता है, नूर विद्यालय में अपना लंच बॉक्स लाना भूल गई और ये कहते हुए तान्या से उसका लंच साझा करने के लिए उसने कहा, उसने बोला तुम्हें आज अपना लंच मेरे साथ साझा करना चाहिए क्योंकि कल मैंने तुम्हारे साथ अपना लंच साझा किया था। लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार नूर का जो ये कथन है ये कौन से अभिविन्यास प्रारूप को डैश अवस्था पर दर्शा रहा है कि ये कौन सा अभिविन्यास प्रारूप है और कौन सी अवस्था है। अकॉर्डिंग टू लॉरेंस बर्ग का जो, अ, मॉरल डेवलपमेंट का सिद्धांत है नैतिक विकास का। देखो पेपर वन में पेडागॉजी के आपको लेवल कम मिलता है क्वेश्चंस का, ठीक है, लेकिन यहाँ पर ठीक ठाक लेवल होता है, चाहे आप कोई से भी पोर्शन के क्वेश्चन उठा लें, चाहे आप कंटेंट उठा लें, चाहे आप पेडागॉजी ले लें, क्योंकि आप बड़े क्लास के बच्चों को हैंडल करने के लिए पेपर आपके पास होता है तो समझ आपकी थोड़ी और ज़्यादा विकसित होनी चाहिए। तो यहाँ से आपकी जो क्लैरिटी है, क्लैरिटी ऑफ थॉट्स, वो और अच्छी हो जाएगी।
क्योंकि ये क्वेश्चन है लॉरेंस कोलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत से रिलेटेड और चार ऑप्शन आपके पास हैं। पहला है कानून व्यवस्था और अवस्था कौन सी होगी? पश्च परंपरागत। दूसरा है आज्ञा पालन, पूर्व परंपरागत, अच्छा होना परंपरागत, आदान प्रदान परंपरागत। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा सीधा सीधा, अगर आपको लॉरेंस कोलबर्ग का जो नैतिक विकास का सिद्धांत है वो भी नहीं पता है तब भी आप इसका राइट आंसर ही करोगे, ऑप्शन नंबर फोर, आदान प्रदान, लेना देना। और ये अवस्था है परंपरागत, ठीक, अवस्था में परंपरागत आएगा। और ये विकास कौन से अभिविन्यास प्रारूप को दर्शाता है? आदान प्रदान को। क्लियर है ये क्वेश्चन? बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू आपसे कहता है, समाज में विभिन्न लिंगों के लिए उपयुक्त माने जाने वाली प्रारूपिक विशेषताओं के बारे में जन सामान्य की अवधारणाओं को क्या कहा जाता है? ये क्वेश्चन पहले पेपर वन में भी हमने डिस्कस किया है किसी एग्जाम के प्रीवियस ईयर में, कि अगर अलग लिंगों को लेकर आपकी अलग-अलग धारणाएं हैं तो उसको क्या कहा जाता है। लाइक लड़कियों को कहा जाता है कि वो किचन का काम करती हैं, घर का काम करती हैं, और जनरली जो आ, मेल होते हैं उनको बोला जाता है कि वो बाहर का काम करते हैं, घर का काम उन्हें नहीं करना चाहिए, हेल्प नहीं करनी चाहिए। मतलब ये एक सोच आ, समाज में विकसित हो चुकी है। तो इस तरह की सोच को क्या कहा जाएगा? जेंडर विभेदीकरण, जेंडर भूमिकाएं, जेंडर पहचान या जेंडर रूढ़िवादिताएं। ये क्वेश्चन आपके किसी ना किसी पेडागॉजी में सीडीपी के ज़रूर देखने को मिलता है, क्योंकि समाज से समाज को जागरूक करने के विचार से क्वेश्चन दिया जाता है और ये जांचना चाहता है एग्जामिनर कि आपकी सोच कैसी है, क्या आपकी भी सोच ऐसी तो नहीं है कि ये जेंडर की पहचान, तो अगर आपने इसका आंसर दे दिया जेंडर पहचान तो वो एग्जामिनर समझ जाएगा भाई कि you are not doing, you are not thinking correct, है ना। जेंडर की पहचान नहीं होती, ना भूमिका होता है, ना विभेदीकरण होता है, इसको बोला जाता है जेंडर रूढ़िवादिता। ये एक स्टेरियोटाइप बन जाता है, स्टेरियोटाइप बन जाता है, गलत धारणाएं समाज में रच बस जाती हैं जिनको लोग सही मानने लगते हैं। क्लियर है क्वेश्चन? बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। हाल ही में पाठ्यचर्या में ऐसी कहानियों को शामिल करने के लिए विवेकशील प्रयास किया गया है जिसमें पिता घर के कार्यों में लगा रहता है और माता साहसी गतिविधियों को करती हैं। ये कदम किस लिए महत्वपूर्ण है? फिर है ये कहीं ना कहीं जेंडर स्टेरियोटाइप को, उसकी सोच को जो है ठीक करने का, जहाँ लोग गलत सोच रहे हैं, इसलिए ऐसी कहानियों को जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है जहाँ पर ये नहीं कि सिर्फ माता ही घर का काम कर रही हैं, पिता बाहर का कर रहे हैं, कि ऐसी कविताएं भी आप इंक्लूड करिए जहाँ पिता घर के कार्य करें और माता कुछ अलग हटकर करें, ठीक है। अपना जो डेली टाइप काम है या जो सोच है लोगों की, माता या फीमेल वही करती हैं, कुछ उससे अलग कहानियों में हो।
तो इसका ये किसका उदाहरण है, किसके लिए महत्वपूर्ण है? पहला है ये जेंडर पक्षपात को सशक्त बनाता है, ये जेंडर रूढ़िवादिता को समाप्त करता है, ये जेंडर स्थिरता को प्रोत्साहित करता है, या ये जेंडर विभेदीकरण को बढ़ाता है। तो सीधा सीधा इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर टू होगा। ये जेंडर की जो रूढ़िवादिता है उसको समाप्त करता है। इस तरह की कहानियाँ उसको समाप्त करती हैं। It aims to eliminate gender stereotyping. Clear है? चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पर। वाइगोत्स्की के अनुसार जब एक वयस्क बच्चे के निष्पादन के वर्तमान स्तर को सहयोग द्वारा विस्तारित करता है तो इसे क्या कहते हैं? वाइगोत्स्की के अनुसार जब एक वयस्क बच्चा, एक अडल्ट जो है वो एक वयस्क बच्चे के निष्पादन के वर्तमान स्तर को सहयोग द्वारा विस्तारित करे, एक्सटेंड करे, तो उसको क्या बोला जाएगा? कोई एक अडल्ट है, वो बच्चे के करंट लेवल ऑफ परफॉर्मेंस को क्या कर रहा है, एक्सटेंड करने के लिए सपोर्ट कर रहा है, बढ़ाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए सपोर्ट कर रहा है, उसको क्या बोला जाएगा? उसको खोजपूर्ण अधिगम कहा जाएगा, समीपस्थ विकास का क्षेत्र कहा जाएगा, पार ढांचा कहा जाएगा, या फिर अंत व्यक्ति निष्ठता कहा जाएगा। और एक बात और इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूँ, हिंदी इंग्लिश आप किसी भी लैंग्वेज को प्रेफर करते हो, लेकिन अगर कहीं आप कंफ्यूज हो किसी वर्ड में तो दूसरी लैंग्वेज की हेल्प ले सकते हैं। जैसे इस क्वेश्चन के जो ऑप्शंस हैं, अगर आप इंग्लिश में पढ़ोगे तो आपको शायद मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा समझ आएंगे। पहला है डिस्कवरी लर्निंग, खोजपूर्ण अधिगम, यहाँ पर इसकी तो कोई बात नहीं हुई है। दूसरा है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, इसको भी आप समझते हो ना, जेड पी डी को अभी मैं बताऊंगी। एक होता है स्कैफोल्डिंग और एक होता है इंटर सब्जेक्टिविटी। पहले इस क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं, वो होगा स्कैफोल्डिंग, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, स्कैफोल्डिंग इसको बोलते हैं। अब ये समझ गए आप स्कैफोल्डिंग किसे बोलते हैं, जब कोई वयस्क बच्चे के निष्पादन के वर्तमान स्तर को सहयोग द्वारा आगे बढ़ाए, दैट इज स्कैफोल्डिंग. और जेड पी डी क्या होता है, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। लगभग जेड पी डी एक वो चीज़ होती है जब लगभग पूरा काम बच्चा स्वयं से करे, बस आपको, आप उसको हल्का सा गाइड करें, बहुत थोड़ा सा, लेकिन काम जो है वो स्वयं के द्वारा कर रहा है, बहुत थोड़े से गाइडेंस के साथ, तो वो जेड पी डी कहलाता है। चलो बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव पर। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार परिकल्पित निगमनात्मक तर्क किस अवधि में विकसित होता है? क्या आप जानते हैं कि जीन पियाजे कौन सी थ्योरी से रिलेटेड हैं? संज्ञानात्मक विकास से। इंग्लिश में बोले तो कॉग्निटिव डेवलपमेंट। पहला क्वेश्चन ये क्लियर हो गया, ये भी आपको पता होगा, बहुत से लोगों को जिन्हें नहीं पता है वो ध्यान रखिएगा। जो जीन पियाजे हैं वो रिलेटेड हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट से। तो जो उनका परिकल्पित निगमनात्मक तर्क है वो कौन सी अवधि में विकसित होता है उनके अकॉर्डिंग?
जिसको हाइपोथेटिक डिडक्टिव रीजनिंग कहते हैं, वो कब डेवलप होता है बच्चे में? हाइपोथेटिक और डिडक्टिव रीजनिंग डेवलप कब होती है, किस अवधि में? संवेदी चालक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक या फिर अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। Sensory motor stage, pre operational, concrete operational या फिर फॉर्मल ऑपरेशन। ठीक है, तो फिफ्थ का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। ठीक, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में जब बच्चा होता है तब परिकल्पित निगमनात्मक जो तर्क हैं वो उसमें विकसित होते होना शुरू हो जाते हैं फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज में, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। देखिए सारी अवस्थाएँ तो यहाँ पर समझा पाना आपको थोड़ा मुश्किल है। अगर आप इन, आपको वैसे मुझे उम्मीद है जब आप यहाँ पर आप एग्जाम के इतने करीब हो आपको ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी, नहीं है तो एक सेशन हम आपके लिए ले आएंगे जिनमें इन वर्ड्स को एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। तो फिफ्थ का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर है। पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। डैश के अनुसार बच्चों के चिंतन के बारे में सामाजिक प्रक्रियाओं तथा सांस्कृतिक संदर्भ के इस प्रभाव को समझना आवश्यक है। इनमें से किसने बोला है कि बच्चों के चिंतन के बारे में जो सामाजिक प्रक्रियाएं हैं और सांस्कृतिक संदर्भ है उनका क्या प्रभाव बच्चे पर पड़ रहा है उसको समझना ज़रूरी है, ऐसा किसने बोला है? तो ऐसा बोला है लेव वाइगोत्स्की ने। आप जानते हैं जहाँ पर सोशल सोसाइटी समाज की बात आती है वहाँ आते हैं वाइगोत्स्की। तो अगर आपको ये इसका आंसर पता भी ना हो और आपको कहीं सोशल या समाज से कनेक्शन बच्चे का दिखे, है ना, तो वैसे समाज से और भी लोग रिलेटेड हैं, लेकिन अगर आपको इसका आंसर नहीं पता और आपको लगाना है तो वाइगोत्स्की को जोड़िएगा सामाजिक क्रियाओं से। तो सामा वाइगोत्स्की के अनुसार it is important to understand the social process and influence of cultural context on children's thinking. समझ गए होंगे क्वेश्चन क्या है और ये किसने बोला है, वाइगोत्स्की ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से निहितार्थ निकालते हुए एक ग्रेड सिक्स टू एट के शिक्षक को अपनी कक्षा में क्या करना चाहिए? सिक्स टू एट का शिक्षक है, आप उसको अपनी कक्षा में क्या करना चाहिए अकॉर्डिंग टू पियाजेज पियाजेज कॉग्निटिव डेवलपमेंट? तार्किक बहस के प्रयोग को हतोत्साहित करें, ऐसी समस्याएं प्रस्तुत करें जिसमें तर्क आधारित समाधान की आवश्यकता हो, एक अवधारणा को पढ़ाने के लिए केवल मूर्त सामग्रियों का उपयोग करें, ठीक है, या फिर केवल निर्धारित पाठ्यक्रम पर निर्भर रहे। तो देखिए अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे उसको ऐसी समस्याएं प्रस्तुत करनी चाहिए जिसमें तर्क लगाए, रीजनिंग लगाए, सोचे और उसका समाधान निकाले। तो ऑप्शन नंबर टू क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार तार्किक गणितीय बुद्धि वाले एक व्यक्ति की क्या विशेषताएं हो सकती हैं? वो तार्किक भी है और गणितीय भी है, लॉजिक भी लगाता है, मैथिकल मैथमेटिकल भी है। तो अकॉर्डिंग टू गार्डनर उस व्यक्ति की क्या विशेषता होगी? पहला ऑप्शन है ध्वनि ताल शब्दों के अर्थ के प्रति संवेदनशीलता, दृश्य स्थानिक परिवेश को सटीक रूप से ग्रहण करने की योग्यता, संगीत में अभिव्यक्तियों की आवाज़, संगीत का ध्वनि ताल का तो क्या ही संबंध है इस क्वेश्चन से। तो सीधा सीधा इसमें सिर्फ आपको एक ही जो ऑप्शन है करेक्ट दिख रहा है, ऑप्शन नंबर फोर। पैटर्न को खोजने की और तर्क की लंबी श्रृंखला को हल करने की क्षमता और संवेदनशीलता। अगर कोई बच्चा रीजनिंग और मैथमेटिक्स को समझ रहा है तो अपनी रीजनिंग से तो वो उसको पैटर्न को खोजेगा और अपने मैथमेटिक्स से उसको सॉल्व करेगा। वही इसमें लिखा है, option number four is the right answer. Question number nine, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा बच्चे आदतों, कौशलों, मूल्यों और अभिप्रेरणा को विकसित करते हैं और जो उन्हें समाज का जिम्मेदार और क्रियाशील सदस्य बनाती है, उसे क्या कहा जाता है? वो प्रोसेस जिसके द्वारा बच्चे आदतों, कौशलों, मूल्यों, प्रेरणा को अपने अंदर विकसित करते हैं और उन्हें समाज का जिम्मेदार और क्रियाशील सदस्य बनाते हैं, उस चीज़ को क्या कहा जाता है? समाजीकरण, समावेशन, मुख्यधारा से जोड़ना या विभेदीकरण। ठीक है, तो देखिए उस चीज़ को क्या कहेंगे हम? सोशलाइजेशन यानी कि समाजीकरण कहेंगे। पहला जो ऑप्शन है आपका करेक्ट होगा। जब बच्चा आदत, कौशल, मूल्य, अभिप्रेरणा विकसित करे, समाज के प्रति जिम्मेदार हो, समाज से चीज़ों को सीखे, तो उसको समाजीकरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, मानव विकास के संदर्भ में आनुवांशिकता और पर्यावरण की भूमिका के बारे में कौन सा सही है? मानव के विकास में जो दो चीज़ें हैं सबसे इम्पॉर्टेंट उसके विकास में, वो होती है आनुवांशिकता, हेरिडिटी और पर्यावरण यानी कि एनवायरनमेंट। कुछ ऐसे गुण, कुछ ऐसी चीज़ें जो उसे अपने मम्मी पापा से मिली हैं, अपने घर वालों से मिली हैं, आनुवांशिकता, ठीक, हेरिडिटी, और जो उसे अपने चारों ओर रहने वाले, अपने चारों ओर की चीज़ों से सीखने को मिल रही हैं, वो पर्यावरण। तो आनुवांशिकता, पर्यावरण सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी के भी विकास में। तो इनमें से क्या उसके बारे में सही है? चार ऑप्शन आपके पास है। पहला कहते हैं वैयक्तिक विभिन्नताओं का एकमात्र कारण आनुवांशिकता है। दूसरा कहता है परिवेशीय प्रभाव पूर्ण रूप से एक व्यक्ति के विकास को निर्धारित करते हैं। तीसरा कहता है मानव विकास को ना तो आनुवांशिकता और ना ही पर्यावरण प्रभावित करते हैं। और चौथा कहता है आनुवांशिकता पर्यावरण दोनों एक जटिल पारस्परिक क्रिया के रूप में मानव विकास को प्रभावित करते हैं। क्या इसका राइट आंसर होगा टेंथ क्वेश्चन का? तो मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर होगा।
आनुवांशिकता और पर्यावरण दोनों एक जटिल पारस्परिक क्रिया के रूप में मानव के विकास को प्रभावित करते हैं। ये बिल्कुल सही इसका ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। इलेवन आपसे कहता है एक प्रगतिशील कक्षा में, एक प्रोग्रेसिव क्लासरूम में क्या होना चाहिए। पहला कहता है विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान की संरचना की जाती है, विद्यार्थी के द्वारा निष्क्रिय रूप से ज्ञान प्राप्त किया जाता है, विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान को उसी रूप में दोहराया जाता है, शिक्षक के निर्देशों के अनुसार विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान का अनुस्मरण किया जाता है, रिकॉल किया जाता है। अब आपको अगर समझ नहीं आता है कौन सा राइट आंसर होगा तो जो नेगेटिव ऑप्शंस हैं उनको हटा लीजिए, निष्क्रिय वाला हटा दीजिए, दोहराना रिपीटिशन हटा दीजिए और रिकॉलिंग हटा दीजिए, रिवाइज करना बार बार। तो क्या बचा? ऑप्शन नंबर वन बचा। नेगेटिव वर्ड्स को हटा के पॉजिटिव ढूंढ लीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान की संरचना करना ही एक प्रगतिशील कक्षा की निशानी है। समझ गए? ज्ञान को क्या करे बच्चा? कंस्ट्रक्ट करे, ढूंढे, अपने आप जनरेट करे चीज़ों से। ठीक है, चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। सतत और समग्र मूल्यांकन में क्या शामिल होता है? कंटिन्यूअस, लगातार होने वाला, और बड़े स्केल पर हर चीज़ जिसमें कवर हो, कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन क्या इंक्लूड करता है? केवल संरचनात्मक आकलन, केवल संकलनात्मक, ना संरचनात्मक ना संकलनात्मक, या फिर विविध प्रकार की रणनीतियों का प्रयोग करते हुए दोनों का आकलन। क्या मतलब है ट्वेल्व का राइट आंसर बताइए। तो अगर हम सतत और समग्र मूल्यांकन की बात करते हैं तो उसमें विविध प्रकार की रणनीतियाँ यूज़ की जाती हैं और यूज़ करते हुए संरचनात्मक और संकलनात्मक आकलन का प्रयोग किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। मुझे उम्मीद है आपको सेशन अच्छा लग रहा होगा, क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे। और क्योंकि ये पेपर टू का सीडीपी है तो थोड़ा तो लेवल देखिए बढ़ता है पेपर वन से, तो शायद समझने में भी आपको थोड़ा वक्त लगे, लेकिन कोई बात नहीं, शुरू में टाइम लगेगा, लेकिन जब आप देख लोगे ना प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो आपको आसानी होगी पेपर अटेम्प्ट करने में। ठीक है, कितनी तैयारी आप लोगों की हो चुकी है ये भी आप कमेंट करके ज़रूर बताना, और आगे आपको और कौन से सब्जेक्ट्स का हम रिवीजन कराएँ ये भी ज़रूर बताइएगा। तो चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। आपकी कक्षा के विद्यार्थी को विभिन्न स्रोतों से बार बार ये बताया गया कि उसके सामाजिक वर्ग के लोग शैक्षिक क्षेत्र में निम्न स्तरीय प्रदर्शन करते हैं। इस रूढ़िवादिता और परिणामिक रूढ़िवादी आशंका के प्रभाव को कम करने के लिए एक शिक्षक को क्या पहल करनी चाहिए? एक कक्षा में विद्यार्थी है, उसको अलग अलग तरीकों से बताया जा रहा है कि आप जिस समाज, आप जिस वर्ग से आते हो ना, आप जिस क्लास से आते हो, उसके लोग शिक्षा में अच्छा प्रदर्शन नहीं करते। अब बच्चे को इस रूढ़िवादिता सोच से शिक्षक अलग करने के लिए क्या पहल लेगा? इस प्रकार के सरोकारों को अनदेखा करेगा या फिर विभिन्न सामाजिक वर्गों के विद्यार्थियों के बीच प्रतियोगिता कराएगा, या विद्यार्थी से पढ़ाई छोड़कर अन्य क्षेत्र में जाने को कहेगा, या फिर फोर्थ, थर्टीन का कहता है विभिन्न सामाजिक वर्गों के रोल मॉडल से संबंधित कहानियाँ उदाहरण देगा। सिंपल सा आंसर है, ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है, समझ गए होंगे इसका आंसर, सीधा सीधा है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। एक समावेशी कक्षा में शिक्षक को क्या करना चाहिए? एक इंक्लूसिव क्लासरूम में टीचर को क्या करना चाहिए? इंक्लूसिव या समावेशी कक्षा क्या होती है? जिसमें हर प्रकार की नीड के बच्चे एक साथ पढ़ते हैं, वो समावेशी कक्षा होती है। तो क्या करना चाहिए शिक्षक को उसमें? ये विश्वास करना चाहिए कि प्रत्येक बच्चे में अपनी योग्यता और शक्ति के अनुसार सीखने की क्षमता है। अशक्त अधिगमकर्ताओं के प्रति दया रखनी चाहिए। बच्चों को अपाहिज बच्चा मंदबुद्धि करके वर्गीकृत करना चाहिए। केवल प्रतिभाशाली और योग्य बच्चों पर ध्यान देना चाहिए। तो तीन तो आपको इसमें नेगेटिव मिल गए। आप दया भाव सहानुभूति रखो, ये किसी ने नहीं आपसे बोला। आप बच्चों को अपाहिज मंदबुद्धि करके वर्गीकृत कर दो, बिल्कुल गलत बात है। और केवल होशियार बच्चों पर आप ध्यान दें, ये भी गलत बात है। तो पहला ऑप्शन सही है कि विश्वास करें कि प्रत्येक बच्चे में अपनी योग्यता, अपनी स्किल्स है, अपनी पावर है सीखने की। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन इसका हो जाएगा राइट आंसर। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर और सीडीपी का आपका यहाँ पर देख लेते हैं पहले इस क्वेश्चन को। एक विद्यार्थी है, वो कक्षा में निम्नलिखित लक्षण प्रदर्शित कर रहा है। पढ़ने के प्रति चिंता, शब्दों या अक्षरों को पहचानने में कठिनाई, निम्न स्तरीय शब्दावली कौशल, पढ़े पहले पढ़े हुए पाठ को समझने याद करने में कठिनाई, किसके सूचक है बच्चा, किस प्रकार का है ये आपसे पूछ रहा है। तो ये सारे लक्षण बच्चे में प्रदर्शित हो रहे हैं, तो बच्चा किस प्रकार का है ये आपको बताना है। स्वलीन है, सृजनात्मक है, अधिगम अशक्तता वाला है या मानसिक क्षति वाला विद्यार्थी है। तो पंद्रह का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? वो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, अधिगम अशक्तता वाला विद्यार्थी है। ठीक है, अधिगम अशक्तता यानी कि लर्निंग डिसेबिलिटी है, उसमें अगर वो पढ़ने के प्रति चिंता जता रहा है, शब्दों या अक्षरों को पहचानने में कठिनाई है उसको, निम्न स्तरीय शब्दावली कौशल है, पढ़े पढ़े पाठ को समझने याद करने में कठिनाई है, तो उसको अधिगम अशक्तता है। क्लियर है? तो आज हमने डिस्कस करे हैं पंद्रह क्वेश्चन। नेक्स्ट नेक्स्ट सेशन में हम आगे के पंद्रह क्वेश्चन सीडीपी पेडागॉजी के डिस्कस करेंगे आपके साथ। तो तब तक के लिए आप हमारे साथ ज़रूर बने रहिएगा। कोई भी वीडियो आती है आप उससे रिवीजन करिए, बाकी अपनी तैयारी जहाँ से भी आप कर रहे हैं उसको अच्छे से लगातार करते रहिए। बहुत कम समय में एग्जाम में बचा है, तो पूरा फोकस आप अपनी पढ़ाई पर रखिए। कोई आपको डाउट है आ, किसी सब्जेक्ट में या एग्ज़ाम रिलेटेड तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट करके। आपके कोई सजेशन है उनका भी वेलकम है। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो डायरेक्टली आप तक पहुंच जाए। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी तक आप अगर पहली वीडियोस नहीं देखी हैं तो चैनल पर जाकर वो भी आप ज़रूर देख लेना, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट PREVIOUS YEAR QUESTIONS को हमने डिस्कस किया है। तो वीडियो को जाने से पहले अपने जो आपके स्टडी ग्रुप्स हैं उनमें शेयर कर देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।